Hello guys, this is Surendra Kumar. स्वागत है आप सभी का avyan IAS classes में। गाइस, जितने भी बच्चे हैं जो रोजाना हमारे साथ क्लास करते हैं उन सभी से अनुरोध है आप जल्दी से आ जाएं सो that हमारी जो क्लास है हम उसको स्टार्ट करें। लास्ट क्लास में हमने गाइस डीपीएसपी कंप्लीट कर लिया था, राइट। फंडामेंटल जो uh, अगर आज की गाइस हम बात करें तो आज हम बात करेंगे Fundamental Duties के बारे में, और हमने डीपीएसपी के जो पार्ट्स हैं वो पढ़ लिया था, और डीपीएसपी के ही एक पार्ट के तौर पे आज हम directive principle of state policy के तौर पे आज हम हमारी जो ड्यूटीज़ हैं Fundamental Duties उनको हम लोग क्या है कंप्लीट करने वाले हैं गाइस। तानिया गुड मॉर्निंग, बाकी बच्चों को भी एक बार बोल दीजिए। फंडामेंटल राइट्स में किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम, किसी को भी directive principle of state policy में किसी को प्रॉब्लम, तानिया किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम? ये जितनी जितने बच्चे हैं जल्दी से एक बार आप बोल दीजिए सो that हमारी जो क्लास है हम इसको स्टार्ट करें। किसी भी बच्चे को फंडामेंटल राइट में कोई प्रॉब्लम, किसी भी बच्चे को डीपीएसपी में कोई प्रॉब्लम, सभी को क्लियर है सब? चलिए, नो thank you Tania. Bodhi साहब हाय, भानु प्रताप गुड मॉर्निंग। चलिए अभी जितने भी बच्चे हैं आप उनको बोल दीजिए आ जाए सो that class start करें। Pooja good morning, Maithili good morning बच्चे कैसे हैं? ठीक हैं आप सारे बच्चे? जल्दी से इसको चलिए थोड़ा जल्दी आ जाएं आप, <clears throat> फिर हम हमारी जो क्लास है उसको स्टार्ट करते हैं। किसी को फंडामेंटल राइट में, किसी को डीपीएसपी में, directive principle of state policy में अगर कोई प्रॉब्लम है तो आंसर करिए जल्दी से, अगर है कोई तो पूछ सकता है, अदरवाइज हम इसको स्टार्ट करेंगे। आज part-4A करेंगे, राइट, और इसके बाद पार्ट फिफ्थ स्टार्ट करेंगे और कोशिश करेंगे कि आज प्रेसिडेंट हो जाए। मिस्टर रॉय गुड मॉर्निंग, खुश रहो। तानी बाबू आपको लिंक भेज दी गई है और मिल गई होगी शायद आपको ना। चलो सबको मिल गया ना ये लिंक, क्योंकि आज मेरे से मेरे को लग रहा है कुछ गड़बड़ हो गया है। ये सबको मिल गया ना भाई, लिंक मिल गया कि नहीं मिला बताएं जल्दी से, अगर मिल गया है तो बताएं। चलो हम स्टार्ट करते हैं। Can be start guys, हम स्टार्ट करें अगर आप बोले तो। देखिए देखिए गाइज, हम स्टार्ट करें, आप मुझे थोड़ा अपना परमिशन दें सारे बच्चे। कैन we start guys? क्या हम स्टार्ट कर सकते हैं? जल्दी से आप बताइए मुझे। आपके मैसेजेस मुझे नहीं आ रहे हैं। बोधी साहब कह रहे हैं ओके ठीक है, हाँ करते हैं स्टार्ट। अदिति गुड मॉर्निंग बच्चे, स्वागत है आपका। हाँ वो थोड़ा सा है बट आप चिंता ना करें, ये हो जाएंगी। तानी गुड मॉर्निंग दोस्त। ओ thank you, thank you to all of you मुझे कमांड देने के लिए। अब सुनिए, देखिए, as we discuss in our previous classes कि हमने फंडामेंटल राइट पढ़ लिया था, fundamental right enforceable by Supreme Court. हमने डीपीएसपी पढ़ा, directive principle of state policy, जो कि गवर्नमेंट्स जो होती हैं, सरकारें होती हैं, उनको क्या करते हैं, वो निर्देश देते हैं। सरकारें वहाँ से क्या करती हैं, इंस्ट्रक्शंस लेती हैं, वहाँ से डीपीएसपी से रेफरेंसेस लेती हैं। यानी हमारे पास आ, आप ऐसे कह सकते हो कि फंडामेंटल राइट की दो कैटेगरीज हैं, एक इन्फोर्सेबल बाई क्या हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, और एक इन्फोर्सेबल नहीं है लेकिन वो कहीं ना कहीं आप ही के लिए है, राइट। लेकिन अभी क्या है, लगातार ये देखने में आया गाइस, लगातार ये महसूस किया गया कि भारत बड़ा देश है, आप जानते हैं, अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग, अलग-अलग रिलीजन को फॉलो करने वाले लोग, अलग-अलग कस्टम ट्रेडिशंस को फॉलो करने वाले लोग, है ना, यहाँ की रीति रिवाज अलग है, यहाँ का खान पान अलग है, सब कुछ डिफरेंट है। यहाँ पे जब इतना बड़ा देश है, इसका ज्योग्राफिकल जो एरिया है, भूभाग है, वो भी दुनिया में हम लोग we are the seventh largest country, we are the seventh largest country in the world. हम हमारा 2.4% शेयर जो है पूरी दुनिया में हम लोग एरिया के हिसाब से कवर करते हैं। इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग पांचवी और छठी बड़ी अर्थव्यवस्था हैं, है ना, कभी फिफ्थ हो जाते हैं, कभी सिक्स, राइट। तो ये बड़ी अर्थव्यवस्था है। अब ऐसी कंडीशन में हमारे यहाँ पे क्या है, बड़ी प्रॉब्लम क्या है जो सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलते हैं, लोग जागरूक नहीं हैं, लोगों में अवेयरनेस नहीं है। जि, जिस हिसाब से हम लोग दुनिया में कद रखते हैं, है ना, पॉपुलेशन के हिसाब से, एरिया के हिसाब से, इकोनॉमी के हिसाब से, जो अगर हम इनोवेशन के हिसाब से भी बात कर लें, research के हिसाब से भी बात कर लें, पढ़ाई लिखाई देखें जरा, we are we are third largest big country in the world in हायर एजुकेशन, उच्च शिक्षा के मामले में हम तीसरे नंबर पे आते हैं। अमेरिका पहले नंबर पे आता है, चाइना दूसरे नंबर पे आता है और हम उच्च शिक्षा के मामले में तीसरे नंबर पे आते हैं। यानी number of universities, number of student enrol in university and colleges, उसमें हम तीसरे नंबर पे आते हैं। और अगर सिर्फ और सिर्फ विद्यार्थियों की बात करी जाए, यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की बात करी जाए, स्टूडेंट की बात की जाए, तो उसमें हम लोग दूसरे नंबर पे आते हैं। यानी कि पढ़ाई लिखाई के मामले में हम ओवरऑल दुनिया में आप कह सकते हैं कि यूनिवर्सिटी इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में फिर भी हम लोग दूसरे और तीसरे नंबर पे आते हैं। अब जब इतना कुछ है, सब कुछ होते हुए भी, है ना, हमारे यहाँ पे जागरूकता का अभाव है, अवेयरनेस नहीं है। हमारे यहाँ पे अधिकारों को तो थोड़ा थोड़ा लोग जानने लग गए हैं, राइट, लेकिन उनकी ड्यूटी क्या है, उनके नागरिक कर्तव्य क्या हैं, सिटीजन्स की जो ड्यूटी है वो क्या है, वो उससे क्वाइट अनअवेयर हैं। उनको पता ही नहीं है कि उनके एक नागरिक के तौर पे उनके कुछ कर्तव्य भी हैं, अपने पेरेंट्स के तौर पे, अपनी सोसाइटी में एक एज ए जिम्मेदार नागरिक के तौर पे, एक राज्य की बात करेंगे तो राज्य में एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पे, एक राष्ट्र के अंदर एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पे उनके क्या कर्तव्य हैं, उनको क्या करना चाहिए अपने बच्चों के लिए, अपने स्टेट के लिए, अपने रीजन, अपने विलेज या अपने आसपास के लोगों के लिए और अपने देश के लिए। तो वो उससे क्या है, वो अनअवेयर हैं। अधिकांश लोग क्या है, सिर्फ और सिर्फ अपना एकाकी जीवन जीने में क्या है, व्यतीत हैं, है ना। उनको कई बारी तो अपने परिवार से भी कोई लेना देना नहीं होता है, ऐसे बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे। अब वैसी कंडीशन में जब लोग अपने नागरिक कर्तव्यों से भागेंगे, अपनी जिम्मेदारियां महसूस नहीं करेंगे, <clears throat> अपने कर्तव्यों का पालन अच्छे से नहीं करेंगे, अकाउंटेबल नहीं होंगे, रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे, तो वैसी सिचुएशन में आप कितने ही कानून बना लीजिए, कितने ही लॉ लेकर के आ जाइए, कितने भी सेमिनार्स कंडक्ट कर लीजिए, तो उससे कोई चेंज नहीं आने वाला। यानी आज देखेंगे आप, हमें हर चीज़ कानून के माध्यम से लोगों को बतानी पड़ती है, हमको फॉलो करवानी पड़ती है कि आपको सीट बेल्ट बांधनी चाहिए, आपको हेलमेट लगाना चाहिए, आपको जो रोड है उसका टैक्स पे करना चाहिए, आपको जो इनकम है उसका उसके ऊपर टैक्स पे करना चाहिए, आपको प्राइवेट प्रॉपर्टी को, अब सॉरी, आपको पब्लिक प्रॉपर्टी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना चाहिए, है ना, अपनी ही प्रॉपर्टीज़ को समझना चाहिए, आपको नदी नाले पार्क यहाँ पे साफ सफाई रखनी चाहिए। तो ये आम बातें हैं, सामान्य सी बातें हैं जिनको हर एक नागरिक बिना आ, किसी प्रेशर के, किसी दिखावे के, है ना, वो खुद से ही इसको क्या करे, उनको फॉलो करे, उसको करे, बाकी लोगों से भी करवाए, उसका अनुपालन करवाए। लेकिन ये देखने में नहीं मिलता।
बहुत कम मिलता है, बहुत कम मिलता है। मतलब यहाँ पे नागरिक अधिकार, सिर्फ नागरिक अधिकारों पे तो कभी-कभी बात होती है, अब आजकल तो वो भी नहीं हो रही है, लेकिन कर्तव्यों पे तो बिल्कुल ही नहीं होती। तो यहाँ देखेंगे यही सब परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए, इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैडम गांधी ने मैडम गांधी ने एक कमेटी का गठन किया। कमेटी का नाम, कमेटी का जो चेयरमैन है वो स्वर्ण सिंह थे, और उनकी चेयरमैनशिप में एक कमेटी का गठन किया गया, एक कमेटी को कॉन्स्टिट्यूट किया गया और उसको रिकमेंडेशंस देने के लिए बोला गया कि आप हमें जरा बताएं कि नागरिकों के जो कर्तव्य हैं वो क्या हैं, नागरिकों से क्या कर्तव्य जो है उनका पालन करवाया जाना चाहिए, उनको स्वैच्छिक करना चाहिए या फिर इनको कंपलसरी कर देना चाहिए। तो स्वर्ण सिंह कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशंस दी और उन रिकमेंडेशंस में से 10 रिकमेंडेशंस को, इंपॉर्टेंट 10 रिकमेंडेशंस को गवर्नमेंट ने मान लिया। कमेटी का रिकमेंडेशन था कि इनको <coughs> फोर्सफुली बनाया जाए, है ना। कुछ का मानना था इसको फोर्सफुली बनाया जाए, कुछ का मानना था नहीं ये स्वैच्छिक होने चाहिए। तो डिसीजन फाइनल हुआ स्वैच्छिक पे, यानी लोग उनको क्या करें, खुद से फॉलो करें, हर जगह पे फोर्स लगाना सही नहीं है, उचित नहीं है। और अगर फोर्स लगाएंगे तो एक सभ्य समाज का, एक सिविलाइज सोसाइटी का निर्माण नहीं हो पाएगा, राइट। क्योंकि सारे लोग अपने मन से काम ना करके डंडे के दम पे काम करेंगे, डंडे के बल पे काम करेंगे, और ऐसा हम लोग लंबे समय तक नहीं करवा सकते। इसलिए उनके अंदर वैल्यूज क्रिएट करी जाए, राइट, शिक्षा पद्धति में कुछ चेंज करे जाएं। तो ऐसा करने के बाद में नागरिकों से कर्तव्य करवाए जाए, वो खुद से करें, उनके अंदर से आनी चाहिए कि मेरी भी, मेरे देश की, मेरे समाज के लिए, मेरे लोगों के लिए, है ना, मेरी कोई जिम्मेदारी है, मुझे भी हमारे देश के विकास में, मेरे देश की सुरक्षा में मुझे कोई कंट्रीब्यूट करना है। तो खुद से जिस दिन वो समझेंगे तो फिर कानून की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए गाइस, स्वर्ण सिंह कमेटी की रिकमेंडेशंस को फॉलो करते हुए 10 कर्तव्य जो हैं हमारे संविधान में मेंशन किए गए थे। आपको यू मस्ट अवेयर अबाउट, ये संविधान में पहले नहीं थे। At the commencement of this constitution, जब संविधान बनकर के तैयार हुआ था तो उस टाइम पे आपकी Fundamental Duties शामिल नहीं थी। इन Fundamental Duties को शामिल किया गया है, और शामिल कब किया गया है आप सारे बच्चे जानते होंगे, और नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे, राइट। Fundamental Duties को guys at the commencement of time fundamental duties नहीं थी, लेकिन 1976 और ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, बयालीसवें संविधान संशोधन जिसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं, इसमें क्या है, 10 ड्यूटीज जो है नागरिकों की वो डाली गई इसके अंदर। लेकिन वर्तमान में क्या है, 11 ड्यूटी हैं। वी हैव 11 ड्यूटीज जो नागरिकों को फॉलो करनी चाहिए, और एक नई ड्यूटी जो है अभी उसको जोड़ा गया है 2002 के अंदर, राइट। तो यही ड्यूटीज़ हैं जो आपको भी पालन करना है और आपको पालन करना करवाना भी है। ये ड्यूटीज़ आपसे एग्जाम में तो पूछी जाती ही हैं, एक दो एक दो क्वेश्चन इससे पूछे ही जाते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ इसलिए नहीं पढ़ा रहा कि ये एग्जाम में पूछा जाता है। I really want being a teacher, ये मेरी ड्यूटी हो जाती है कि मैं मेरे बच्चों को, मैं उनको ये सारी चीज़ें बताऊं कम से कम। और क्योंकि आप ऑफिसर बनने जा रहे हैं, अधिकारी बनने जा रहे हैं, तो आपका एक अकाउंटेबिलिटी है, आपकी ड्यूटी है कि आप तो उन ड्यूटियों को, नागरिक कर्तव्यों का पालन करें ही, और बाकी लोगों से भी उनका पालन बहुत रिस्पेक्ट के साथ में समझा कर, उनको बता कर, उनको गाइड करके, है ना, उनको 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 इसके लिए प्रेरित करके उनसे उन ड्यूटियों का पालन करवाया जाए। तो यही ड्यूटी है गाइस, और हम उनको बारी बारी से पढ़ते हैं। देखिए, पहली जो ड्यूटी है, पहला तो इंपॉर्टेंट आपको ये पता चल रहा है कि fundamental duty constitution of India के कौन से पार्ट में, तो आप बता देंगे सारे बच्चे। ये डीपीएसपी के ही पार्ट की बात कर ले हम लोग, तो फंडामेंटल ड्यूटी किसके अंदर है आप देखेंगे पार्ट फोर, क्योंकि डीपीएसपी है इसमें, और part-4A में क्या आ जाएगा, फंडामेंटल ड्यूटी हो जाएंगी। तो ये part-4A के अंदर है, सारे बच्चों को पता होना चाहिए, राइट। नाउ हम चलते हैं हमारे फंडामेंटल ड्यूटी से संबंधित आर्टिकल्स पे। तो आपको ये पता होना चाहिए कि फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो कौन से आर्टिकल में है। तो फंडामेंटल ड्यूटी मेंशन हुई है गाइस 51A के अंदर। 51A के अंदर फंडामेंटल ड्यूटीज को क्या किया गया है, मेंशन किया गया है part-4A और आर्टिकल 51A, उसके अंदर क्या है, फंडामेंटल ड्यूटी है। On behalf of recommendations of Swaran Singh committee, forty second amendment के थ्रू इनको ऐड किया गया था 1976 में। यानी ये कुछ फैक्चुअल चीज़ें थी जो आप सारे बच्चों को जाननी चाहिए, आपको पता होना चाहिए। नाउ अब यहाँ पे एक एक बच्चे को एक एक ड्यूटी पता होनी चाहिए और ये क्रोनोलॉजिकली आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि पीसीएस एग्जाम में अक्सर ऐसे पूछे गए हैं, यूपीएससी में भी सवाल फंडामेंटल ड्यूटी से पूछे गए हैं और बार बार पूछे जाते रहेंगे, लेकिन आपको क्रोनोलॉजी थोड़ा याद रखना है, राइट। क्रोनोलॉजी फैक्चुअल है लेकिन आपको याद रखना है। Now it shall be the duty of every citizen. हर एक व्यक्ति की क्या क्या ड्यूटी होंगी, क्या क्या आपके कर्तव्य होंगे जिनका अनुपालन आपको करना है। तो पहली जो इंपॉर्टेंट ड्यूटी है, to abide by the constitution and respect its ideals and institutions, the national flag and the national anthem.
हर एक नागरिक का जो भारत में रहता है, देखिए हमने आपको सिटीजनशिप पढ़ाया था, नागरिकता के बारे में हमने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था। देखिए नागरिक बनने के लिए आपके पास क्या है, डॉक्यूमेंट्स चाहिए, यानी कि आपको आपका बर्थ इंडिया में हुआ हो तो आप भारत के नागरिक, आपके पेरेंट्स अगर इंडिया में पैदा हुए हैं तो आप इंडिया के नागरिक हो सकते हैं, आप नेचुरलाइजेशन के माध्यम से भारत के नागरिक हो सकते हैं, है ना। तो ये क्या है, ये डॉक्यूमेंटल है, यानी अगर आपसे कहो आप भारत के नागरिक कैसे हैं तो कि मेरे पास में क्या है, यहाँ आईडी कार्ड है, मेरे पास आधार कार्ड है, मेरे पास वोटर आईडी कार्ड है, मेरे पास पैन कार्ड है, मेरे पास पासपोर्ट है, तो ये सारी चीज़ें हैं, that's why I am citizen of India. लेकिन गाइज अगर ये सारी चीज़ें ना हो तब आप भारत के नागरिक कैसे हो सकते हैं? अगर ये सारी चीज़ें ना हो तो आप भारत के नागरिक कैसे हो सकते हैं? और वो है आपके पास में feeling of Indians, being Indian, यानी भारत का नागरिक होने की जब तक आपके अंदर भावना नहीं है, आप भारत को अपना देश नहीं मानते हैं। आप रहते तो यहाँ पे हैं, लेकिन आपके मन में इसके लिए, इसके संस्थाओं के लिए, इसकी किसी भी टाइटल के लिए आपके मन में क्या नहीं है, कोई सम्मान नहीं है, कोई रिस्पेक्ट नहीं है। इसकी ट्रेडिशंस के लिए, इस पे मर मिटने वालों के लिए आपके मन में कोई सम्मान नहीं है, राइट। यानी आपके अंदर देश सम्मान की कोई भावना नहीं है, तो आप भारत के नागरिक नहीं हो सकते, चाहे आप इंडिया में ही क्यों ना रह रहे हैं। आपको पता ना कितने सारे लोग हैं जो भारत में रहते हैं लेकिन वो गुण किसी दूसरे देशों के गाते हैं, राइट। तो उनको भारत का नागरिक नहीं माना जाता। भारत का नागरिक वही व्यक्ति है जो यहाँ की जितनी भी संस्थाएं हैं उनमें क्या करता है, सम्मान रखता है, समझ रहे, उनसे प्रेम करता है और उनके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, राइट। कोई भी व्यक्ति जो बसों को आग लगा रहा है, ट्रेनों को जला रहा है, तोड़-फोड़ कर रहा है, राइट, या इधर-उधर की एक्टिविटीज़ में या एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट कर रहा है, वो भारत का नागरिक कैसे हो सकता है? तो डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ में ज़्यादा ज़रूरी है कि आप मन से भी क्या हो, भारत के नागरिक हो। जब तक आपके मन में भारत के प्रति सम्मान नहीं है तब तक आप भारत के नागरिक नहीं हो सकते। तो पहली इंपॉर्टेंट बात है, सभी बच्चों को ये पता होना चाहिए, to abide by the constitution and respect its idols. हमारे जो हमारे जो आदर्श हैं, हमारे जो आइडल्स हैं, हमको क्या करना है, उनका सम्मान करना है। हमारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनका हमको क्या करना है, सम्मान कर, करना है। नेशनल जो फ्लैग है, राष्ट्रीय ध्वज जो है, उसका हमको सम्मान करना है। और नेशनल एंथम, राष्ट्रगान जो है, हमको उनका सम्मान करना है। यानी राष्ट्रीय आदर्शों का, राष्ट्रीय प्रतीकों का, नेशनल फ्लैग लाइक, इन सभी का सम्मान करना प्रत्येक व्यक्ति की क्या है, भारतीय जो है उसकी क्या है, एक नैतिक ड्यूटी है, नैतिक उसका उत्तरदायित्व है कि वो करे, कोई फोर्सफुल नहीं है। अगर आपसे आपके आपके पेरेंट्स का सम्मान करने के लिए बोला जाए तो क्या इट इज़ लाजमी है कि आपको सम्मान करना चाहिए? नहीं। आप अपने पेरेंट्स का सम्मान करते हैं तो आपके लिए इसमें कुछ लिखना चाहिए कि आपको करना चाहिए? नहीं, खुद से ही आता है, राइट। लेकिन ये हर पेरेंट्स के लिए नहीं आता। आपको अपने टीचरों का सम्मान करना चाहिए, ज़रूरी नहीं है, अगर वो डिजर्विंग है तो। लेकिन देश तो डिजर्विंग ही होता है, राष्ट्र आपके लिए कुछ ना करे फिर भी वो सम्मान का क्या होता है, हकदार होता है, है ना, तो वो आपको करना ही करना चाहिए। तो पेरेंट्स क्या है, पेरेंट्स की अभी क्या है हो, अभी पेरेंट्स टीचर का क्या है, अगर आपके लिए कोई कुछ कर रहा है आप उसको सम्मान करते हो, आपके लगातार आपके लिए प्रयास कर रहा है, सेक्रीफाइसेस कर रहा है, आप उसको सम्मान करते हो, आप उसको फील करते हो। कई बार सब कुछ करने के बावजूद भी आप उसका सम्मान नहीं करते, है ना, टीचर्स के साथ में भी है, पेरेंट्स के साथ में भी है और बाकी लोगों के साथ में भी है। So but in case of nation, राष्ट्र के केस में ऐसा नहीं है। अगर राष्ट्र आपको कुछ दे तो भी आपको सम्मान करना है, राष्ट्र अगर आपको कुछ ना दे तो भी आपको सम्मान करना है, क्योंकि राष्ट्र ने आपको एक बड़ी चीज़ दी है और वो है आपको इस देश की बाउंड्री, सीमाएं, अपना नाम, और वो आपके लिए सब कुछ होना चाहिए। यानी अगर बाकी आपको कोई तेल पानी या गेहूं या नौकरी ये सब अगर ना भी मिले तो भी आपको राष्ट्र के प्रति क्या होना चाहिए, आपको हमेशा ही ग्रेटिट्यूड आपका होना चाहिए कि आप हमेशा राष्ट्र की सेवा में तत्पर होना चाहिए, झुके हुए होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मुझे कुछ मिला ही नहीं है, है ना, मुझे राष्ट्र ने क्या दिया है, देश ने मुझे क्या दिया है, ऐसी भावना नहीं आनी चाहिए। जैसी ये भावना कहाँ पे आती है, विदेशों में जाने के बाद, है ना, कि राष्ट्र ने मेरे लिए क्या किया। तो कई बार हम पेरेंट्स से भी बोल देते हैं ऐसा कि पेरेंट्स ने हम आप मेरे लिए क्या किया, तो ये भावना नहीं आनी चाहिए। आपको हर हाल में राष्ट्रीय जो प्रतीक हैं, राष्ट्रीय जो आदर्श हैं, राष्ट्रीय जो संस्थान हैं, राष्ट्रगान है, उनका क्या करना है, सारे बच्चों को सम्मान करना ही करना है, राइट। यहाँ तक क्लियर है। इसके अलावा to cherish and follow the noble ideals which inspired our national struggle for freedom. आपको क्या करना है, जितने भी राष्ट्रीय आदर्श हैं, है ना, पवित्र आदर्श हैं, उनको क्या करना है, आपको प्रमोट करना है, जिनसे हमारी जो आज़ादी है, हमारा स्ट्रगल फॉर फ्रीडम यानी स्वतंत्रता के लिए जो संघर्ष है, उसको प्रेरणा अगर मिलती है तो उसको क्या करना है, बढ़ाने का काम करना है, आपको चेरिश करना है उसको, है ना, प्रमोट करने का काम करना है। Priyanka good morning.
Manju good morning, Abhishek very good morning. Manju Yadav ji कह रही हैं रिस्पेक्ट यू, थैंक यू बच्चे और धन्यवाद। और मैं भी मेरे बच्चों का बहुत सम्मान करता हूँ, लेकिन ज़्यादा ज़रूरी है कि जो चीज़ें जो मेरे मन में है, जो मैं चाहता हूँ, बस उसके लिए आप प्रेरित रहें हमेशा, है ना। बस इतनी सी ख्वाहिश है कि आप जहाँ पे भी जाएं वहाँ पे आई वांट चेंज, कंप्लेनिंग नहीं चाहिए कि ये बुरा है, इसमें ये कमी है, इसमें ये समस्या है, वो सब नहीं चाहिए। वो हर कोई बच्चा कर रहा है, है ना, वो सारे सारे लोग कर रहे हैं, हर जगह पे यही प्रॉब्लम्स हैं, है ना। तो प्रॉब्लम्स तो पार्ट हैं लाइफ के, वो चलती रहेंगी, लेकिन आपको हर हाल में क्या करना है वहाँ पे सब कुछ मतलब थोड़ा यू मस्ट, मतलब आपके अंदर हाई रेजोल्यूशन की टॉलरेंस चाहिए। अगर आपके अंदर टॉप मोस्ट लेवल की अगर सहिष्णुता नहीं होगी तो फिर परिवर्तन लेकर के आना बड़ा मुश्किल काम है, इतना आसान नहीं है, राइट। तो इसलिए आपको सारे बच्चों को बस इतनी सी मेरी ख्वाहिश है कि आप जहाँ पे भी जाएं पहले तो मेहनत करें, खूब जी तोड़ मेहनत करें, पहले रैंक बनाएं, पहले सिलेक्शन लें, और सिलेक्शन लेने के बाद में फिर इन्हीं चीज़ों पे काम करें, करवाएं आप। अरे भैया आपको कोई तोप नहीं वहाँ पे बनानी है, है ना, कि तुम पता चले कि वहाँ पे तुमको कोई ताजमहल बनाना है या रेड फोर्ट बनाना है, ऐसा कुछ नहीं करना। ये छोटी छोटी चीज़ें वही इम्प्लीमेंट करवानी है आफ्टर बिकमिंग डीएम, आईपीएस, ये सब। आपको अधिकारी बनने के बाद में क्या करना है, बहुत कुछ बड़ा थोड़ा ना करने वाले हैं, आपको वही काम करना है। घर में किसी के में गैस पहुंचवानी है आपको, किसी घर के में टॉयलेट बनवाना है, पार्कों की साफ सफाई करवानी है, है ना, रोड पे काम करवाना है आपको, है ना, यही तो सब करवाना है आपको, और अलग से कुछ थोड़ा ना करवाना होगा आपको, अलग से कुछ नहीं करवाना कि आपको कोई बहुत बड़ा कोई आप तो वहाँ पे कुछ चलाने वाले हैं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। आपको सिर्फ और सिर्फ जो छोटी छोटी चीज़ें हैं उन्हीं को इम्प्लीमेंट करवाना है, है ना। स्कूल कहाँ पे है, कहाँ पे किसकी दीवार गिरी हुई है, है ना, कहाँ पे क्या फाइट हो रही है, बस वही छोटी छोटी चीज़ों से ही आपको क्या करना है, काम करवाना है। लोगों में सामंजस्य उनको ऐसे ही बना करके रखना है। तो ये सब प्रेरित करने के लिए आप उधर जा रहे हो, आपको बहुत कुछ कोई अलग से थोड़ा ना करना है कि जाते ही आपने पॉलिसी मेकिंग करना स्टार्ट कर दिया, वो सब नहीं होना है, उसमें वक्त लगेगा ना। फिलहाल <clears throat> कम से कम कम से कम पाँच सात और पाँच सात पाँच साल, सात साल और दस साल आपको यही चीज़ें करनी है। छोटी छोटी चीज़ें ही आपको मनरेगा में जा कर के, है ना, कहाँ पे किसकी पेंशन नहीं आई है वही सब देखना है, है ना, किसका हेल्थ कार्ड बनाए नहीं करना है, किसका जॉब कार्ड बनाए नहीं बनाए, यही सब चेक करना है आपको, है ना। किसी की ज़मीन का विवाद है, चाहे वो आधा भी गई क्यों ना है, तो वही सब देखना है आपको, है ना, आपको अलग से कुछ नहीं करना। खैर हम आ जाते हैं हमारे अगले ड्यूटी पे, to uphold and protect the sovereignty. आपको क्या करना है, हमारे देश की जो संप्रभुता है उसको अपहोल्ड करके रखना है, बना करके रखना है, और साथ ही साथ हमारे देश की जो संप्रभुता है उसको सुरक्षा प्रदान करनी है। यानी कि कोई भी हमारे देश की सीमाओं की तरफ आंख उठा के ना देखे।
हमारी बाउंड्री की तरफ, हमारी देश की तरफ कोई भी आंख उठा करके ना देखे, उसके लिए हमेशा आपको तत्पर रहना है। तो सॉवरेनिटी का क्या करना है, आपको प्रोटेक्शन करना है, यूनिटी को बना करके रखना है। छोटी छोटी चीज़ों पे लड़ने लग जाते हैं, है ना, वो सब नहीं होना चाहिए। यूनिटी को, देश की यूनिटी को बना करके रखना है आपको। हमारे देश के जो इंटीग्रिटी है उसको बना करके रखना है, है ना। हमारे यहाँ पे रहते देश के अंदर हैं, देश के अंदर रहते हैं और उसके बाद में इसी की कमियां बताते हैं, इसमें ये कमी है, इसमें वो कमी है, इसमें ऐसा है, इसमें वैसा है, दुनिया में तो ऐसा हो रहा है। जिस देश का खाते हैं और जिसका खाते हैं, है ना, चाहे वो देश हो नागरिक, हम कभी भी बुराई, अरे जिसका नमक खाते हैं तो उसके बारे में बुरा बोलते हैं क्या? नहीं बोलते। उसके बारे में गलत विचार रखते हैं क्या? नहीं रखते। कभी ऐसा नहीं होना चाहिए। तो अगर आप ऐसा करते हो तो आप क्या हैं, हमारे देश की जो इंटीग्रिटी है उसका क्या कर रहे हो, उसको हर्ट कर रहे हो, है ना। आप जहाँ पे रहते हैं उसको सम्मान आपको प्रोवाइड करना ही करना है। तो देश की यूनिटी का ध्यान रखना है आपको, सॉवरेनिटी का ध्यान रखना है और आपको इंटीग्रिटी को प्रमोट करना है, राइट। इसके अलावा टू डिफेंड द कंट्री, हमारे देश की सुरक्षा आपको प्रोवाइड करनी है हर हाल में। And render national service when called upon to do so, और हमेशा देश की सेवा के लिए तत्पर रहना है जब भी आपको बुलाया जाए, यानी तन मन और धन से जब भी देश आपको पुकारे, देश आपको बुलाए, आपको हमेशा उसके लिए तत्पर रहना है। ये हर एक नागरिक की क्या है, जिम्मेदारी है, नैतिक जिम्मेदारी है, कोई फोर्स नहीं है। आपको अगर लगता है कि हमें करना चाहिए तो कीजिए, आपको लगता है कि नहीं करना चाहिए तो मत कीजिए, राइट। अब जहाँ पे देखेंगे, जैसे आपका पड़ोसी एक मुल्क है दैट इज़ अफगानिस्तान, तो वहाँ पे नागरिक इतने ज़्यादा जागरूक, इतने ज़्यादा जागरूक कि वहाँ पे तालिबान को लेकर के आगे अब ऐस कर रहे हैं, वहाँ पे स्विमिंग पूल्स में आराम से नहाते हैं, है ना, वहाँ पे कोई तकलीफ नहीं है कैसी भी, है ना। वहाँ पे जो टीवी के टॉप मोस्ट एंकर्स होते थे वो अब समोसे बेच रहे हैं वहाँ पे रोड पे खड़े होकर के, है ना, और कभी भी किसी को भी उठा के लेके जाया जा, जाता है वहाँ पे। तो ये सिर्फ इसलिए हो पाया क्योंकि वहाँ के नागरिक बहुत ज़्यादा जिम्मेदार हैं, इतने ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं। वहाँ की फ़ौज उतनी रिस्पॉन्सिबल थी कि उनको बंदूक खरीदने के लिए पैसे दिए जाते थे, उनको आर्टिलरी खरीदने के लिए पैसे दिए जाते थे, और उसके बाद में उन्होंने अपने घर बना लिए, स्विमिंग पूल बना लिए, बंदूक नहीं खरीदी, गोलियां नहीं लेकर के आए, है ना। तो अब आराम से उन स्विमिंग पूल में नहाते हैं वो सारे सारे, है ना, घरों में रहते हैं, और घरों की कीमत इतनी सस्ती हो गई है कि आप पूछो मत, है ना। कितना मतलब आप देखेंगे वहाँ पे इतना प्रोग्रेस है, इतना डेवलपमेंट है कि वहाँ पे जो पचास करोड़ का घर है अभी वो पाँच लाख रुपए में मिल जाता है, पचास हज़ार रुपये में मिल जाता है, है ना। तो ये भाई क्या है, वहाँ पे एक अच्छे प्रशासन की देन है, है ना। तो अब यहाँ पे अगर ये सब चीज़ दुनिया के किसी भी देश में अगर सेना करप्ट होगी, नागरिक करप्ट होंगी, उस देश का बेड़ा गर्क होने वाला है, है ना, कोई बचा नहीं सकता उसको। तो यहाँ पे आपको अपने निजी स्वार्थों के लिए कभी भी नेशनल इंटरेस्ट के साथ में आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, है ना। कितने सारे जैसे है ना कुछ डीएसपी, कोई कुछ आप देखते होंगे, है ना, सेना के कुछ लोग जो क्या है पैसे ले लेते हैं आतंकवादियों से और उनको एंटर करा देते हैं, तो वो क्या है, वो खतरनाक है, समझ रहे नहीं? उनको पता नहीं है कि उनके पचास हज़ार लेने से, एक करोड़ लेने से देश को कितनी प्रॉब्लम होने वाली है, लोगों को कितनी प्रॉब्लम होने वाली है, तो वो थोड़ा ध्यान रखें आप। प्रवीण जी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका। तो इन चीज़ों का थोड़ा गाइज आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। इसके अलावा जो अगला हमारा नागरिक कर्तव्य है जो हर एक बच्चे को फॉलो करना चाहिए और फॉलो करवाना चाहिए, वो है टू प्रमोट हार्मोनी। सभी को क्या करना है, आपको भाईचारे का क्या करना है, प्रसार करना है, है ना। चाहे आप किसी भी रिलीजन से हो, आजकल क्या है बड़ी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, है ना, बिना बात पता नहीं क्यों फाइट कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम ही चलता रहता है और कोई काम धंधा ही नहीं बचा है, है ना, गाय चलती रहती है। ये व्हाट हेल डूइंग पीपल, क्यों ये सब कर रहे हैं? <clears throat> कोई औचित्य नहीं है, किसी का कोई मतलब नहीं है। जिनको अपनी जिनको अपनी चेयर प्यारी होती है, है ना, कुर्सी प्यारी होती है, वो से वे करते रहते हैं, फालतू में आपको लड़ाएंगे। कोई भी मिनिस्टर का बेटा किसी जुलूस में पार्टिसिपेट नहीं करता, है ना, और वो वहाँ पे थोड़ी देर के लिए रहता है, उसके बाद उसको खाना पीना प्रॉपर नौकरी मिल रही है, घर मिल रहा है। फालतू में हमारी लोगों की बैंडबाजी पड़ी है, क्यों जाते हैं आप फालतू में सर फुड़वा करके वहाँ पे आते हैं? तो वो सब करने की ज़रूरत नहीं है। देखो <clears throat> सभी नागरिक चाहे वो किसी भी कम्युनिटी से हो, उन सभी का बराबर का भागीदारी है हमारे देश को बनाने में, है ना। उनके भी बुजुर्गों ने शहादतें दी हैं, हमारे बुजुर्गों ने भी उसमें शहादतें दी हैं अपनी, राइट, वो भी यहीं पे आए थे, ठीक है। और इम्पोर्टेंट बात ये कि अभी हम क्या है, लोकतांत्रिक गणराज्य हैं, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, और यहाँ पे लड़ने का कोई औचित्य नहीं है बिना बात की चीज़ों को लेकर के, है ना। तो <clears throat> चाहे कोई किसी भी समुदाय का है, आपको हमेशा क्या करना है, हमेशा उनके साथ में जो हारमोनी है उसका प्रदर्शन करना है, है कि नहीं। और देखिए, अरे भैया, it is not a matter of religion, it is matter of interest. अरे आप एक घर के अंदर रहते हो, एक घर के अंदर रहते हो, दो भाई रोते हैं ना, ए और बी। अब ये किस बात पे लड़ रहे हैं जरा बताओ? इनका तो रिलीजन भी सेम है, माँ बाप भी सेम है, घर भी सेम है, ये क्यों फाइट कर रहे हैं फालतू में?
ये किस बात पे लड़ रहे हैं? तो सिंपल कहने का मतलब है it is all matter of interest. A का इंटरेस्ट कुछ और है और बी का इंटरेस्ट कुछ और है, और दोनों के इंटरेस्ट में क्या हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट, तो इसलिए वो लड़ाई करते हैं। इसमें रिलीजन का कोई मैटर ही नहीं है, इसमें बाकी कोई चीज़ का कोई मैटर ही नहीं है। बात समझ रहे हो मेरी? तो हमेशा आपको क्या करना है, बिना किसी प्रीजुडिस के, बिना किसी पूर्व धारणा के आपको क्या करना है, जो हारमोनी है, जो भाईचारा है, प्रेम जो भाव है, उसको क्या करना है, आपको बढ़ाने का काम करना है। And the spirit of common brotherhood, आपको जो कॉमन ब्रदरहुड की जो भावना है, है ना, एकता की जो भावना है, भाईचारे की जो भावना है, वो आपको सभी लोगों के बीच में आपको प्रसारित करनी है, प्रचारित करनी है, बढ़ाने का काम करना है। चाहे वो किसी भी रिलीजन से हो, कोई इसकी भाषा हो, लिंग्विस्टिक रिलीजन हो, कोई रीजन हो, और बिना किसी सेक्शनल डाइवर्सिटी के आपको क्या करना है गाइस, इसको प्रमोट करना है, प्रैक्टिस करना है। और जितने भी डेरोगेटरी, जितने भी पश्चगामी जो पीछे ले जाने वाले हैं, जितने भी आपको महिलाओं के खिलाफ, उनकी सम्मान के खिलाफ, उनकी डिग्निटी के खिलाफ जो धारणा है या जो भी किसी तरह की ट्रेडिशंस हैं, उनको क्या करना है गाइस, ख़त्म करना है, राइट, उनको समाप्त करना है। ये हर एक नागरिक की क्या है, जिम्मेदारी है, नैतिक जिम्मेदारी है, मॉरल ड्यूटी है। इसके अलावा गाइस जब हम बात करते हैं हमारे अगले कर्तव्यों के बारे में जो नागरिकों को फॉलो करना चाहिए, हर नागरिक को फॉलो करना चाहिए, वो है to value and preserve the rich heritage और our composite culture. <clears throat> देखिए, सभी नागरिकों को सम्मान करना चाहिए। आप यहाँ पे देखेंगे हमारी जो कल्चर है सिर्फ एक कम्युनिटी से नहीं डेवलप हुई है, है ना। आज की डेट में देखेंगे कि अलग-अलग पहनावा है, अलग-अलग खान-पान है, उनकी रेसिपी अलग-अलग है, तो वो किसी एक समुदाय से संभव नहीं है, वो किसी एक कम्युनिटी से नहीं लाई है। हमारे यहाँ पे हमारे यहाँ पे सदियों से इन्वेजन्स होते आए हैं, हमारे ऊपर अटैक्स हुए हैं, और हमने दुनिया की तमाम संस्कृतियों को क्या किया है, अपने आप में समाहित कर लिया है, उनको एसिमिलेट कर लिया है, हमने उनको अपना लिया है। और जब उनको अपनाने से क्या हुआ है, हमारे अंदर ओपननेस आई है, और ओपननेस आने से हम हमारी जो विजन है, हमारा जो इंसाइट है, वो और ज़्यादा डेवलप हुआ है, है ना। हमारी जो सोच है वो संकीर्ण नहीं रही है, अभी नैरो नहीं रही है, यानी हमारे जो आस्पेक्ट्स हैं वो क्या है, बढ़ गए। आपसे आर्ट और कल्चर के अंदर एक सवाल पूछा जाता है, मेंस में पूछा जाता है कि इस्लामिक स्थापत्य कला के आने से भारतीय जो स्थापत्य कला है वो एक नए आयाम को गेट करती है, एक नए जो कह सकते हैं कि जो स्फीयर है उसमें आ जाती है, यानी उसमें भव्यता आती है, उसके अंदर सुंदरता आती है, है ना। आप देखेंगे कि इस्लामिक स्थापत्य कला के आने से आप डॉम्स देखेंगे, जितनी भी बिल्डिंग है उनके ऊपर आप जो डॉम देते हो उसको लाने का काम कौन करते हैं? स्थापत्य कला को, वो इस्लामिक स्थापत्य कला के एलिमेंट है। आप चार मीनार देखेंगे, मीनार देखेंगे, पार्क वगैरह में आप देखेंगे कि मीनारें लगाई जाती हैं, वो किसका है? वो स्थापत्य कला है, इस्लामिक स्थापत्य कला, जिसने भारतीय स्थापत्य कला को आकर्षण प्रोवाइड किया। जो साइज है आर्किटेक्चर का वो बढ़ गया, वो किसके थ्रू बढ़ा? क्योंकि उसमें इस्लामिक एलिमेंट आए। पित्रादुरा जैसी टेक्निक है ना, मतलब ब्यूटिफिकेशन के लिए इसको, मतलब आप देखेंगे उसमें जो कीमती पत्थर हैं उसको क्या किया जाता है, जो बिल्डिंग है उसके अंदर लगाया जाता है। जाली, आप देखेंगे कि जो बिल्डिंगें बनी होती है उसके अंदर जो रोशनी आती है वो किसका देन है? तो वो इस्लामिक स्थापत्य। मतलब कि मैं आपको ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे सकता हूँ। तो इन सब के आने से क्या हुआ है, हमारा जो पूरा का पूरा जो आर्किटेक्चर है वो क्या हुआ है, और डेवलप और आकर्षक बना है, अट्रैक्टिव बना है। तो इससे क्या हुआ है, हमारी जो हमारी जो कल्चर है वो कंपोजिट हुई है, है ना। तो हर एक व्यक्ति की ये जिम्मेदारी है कि ये जितनी भी हमारे यहाँ पे हमारी जो संस्कृति डेवलप हुई है, है ना, तो उसका वैल्यू करना है। एक तो to value and preserve the rich heritage, ये जो हमारी जो संस्कृति बनी है अलग अलग लोगों के आने से, उनके उनके यहाँ पे मिश्रण से, तो उसका क्या करना है आपको, उसको प्रिजर्व करना है, उसको संरक्षित रख, रखना है आपको of our composite culture, right. यहाँ पे आपको सारे बच्चों को ध्यान रखना है। राधे राधे जी, कृष्णन जी, और आप तो खुद ही शाम हैं तो आपको राधा से याद आएगी आएगी। कृष्णन जी धन्यवाद। चलिए, तो ये क्लियर हुआ सारे बच्चों को, यानी कि कोई हीन भावना नहीं होनी चाहिए, है ना। अभी एक नया कुछ चल रहा है, आप देखेंगे कि उधर जाकर के ज़्यादातर लोगों का क्या है कि ये ताजमहल था ना, ये ताजमहल पहले शिव मंदिर था। अरे भैया क्यों तुड़वाना चाहते हो आप इसको, क्या ही जरूरत है? वो ताजमहल है, बढ़िया लगता है, आराम से छोड़ दो उसको, कहीं और देख लेना आप, भगवान को कौन सा प्रॉब्लम है इसमें, है ना। अभी तो ये सब की ज़रूरत नहीं है, है ना। कुछ भी करके ये बनाया है, बड़ी मुश्किल से ये सब चीज़ें बनती हैं, इसमें बहुत पैसा खर्च होता है, इन्वेस्टमेंट होता है, और क्या ही फ़र्क पड़ने वाला है, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो वो ऐसे ही रहने दीजिए उसको, वो ऐसे ही सुंदर लगता है, क्या प्रॉब्लम है। मंजीत गुड मॉर्निंग बच्चे।
तो ये हर एक नागरिक की जिम्मेदारी है कि जो कल्चर, जो रिच हेरिटेज हमारी अब डेवलप हुई है, कितने लोगों को मिलाने से, आगमन से, है ना, एक हज़ार साल का सम्मिश्रण है, और अगर आप उसको ऐसे ख़त्म कर दोगे तो सारी सुंदरताएं ख़त्म हो जाएगी ना। तो हर एक व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, हमारे जितने भी नेशनल इम्पोर्टेंस के, यानी जो हमारी रिच हेरिटेज है उसका क्या करे, उसको वैल्यू करे, उसको प्रिजर्व करने का काम करे। तो ये हर व्यक्ति की जिम्मेदारी है। इसके अलावा to protect and improve the natural environment, हर एक व्यक्ति का ये कर्तव्य है, ये ड्यूटी है, उसकी जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करे और इम्प्रूव करने का काम करे, उसको बढ़ाने का, उसे संवर्धित करने का काम करे। इंक्लूडिंग फॉरेस्ट, यानी कि वो जितने भी जंगल हैं, है ना, वन हैं, उनको सुरक्षा प्रोवाइड करे, जो लेक्स हैं उनको सुरक्षा प्रोवाइड करे, उनको गंदा होने से बचाए, जितनी भी रिवर्स हैं उनको स्वच्छ रखने का काम करे। देखिए जितनी भी सभ्यताएं होती हैं दुनिया में, आप कुछ भी देखते हो, अगर वो कहीं पे डेवलप हो रहा है at the bank of river.
अभी मेरी आवाज़ आ रही है? जस्ट अ मिनट। अच्छा, नो वॉइस। एक एक मिनट बच्चों, एक मिनट दीजिए मुझे, जस्ट एक मिनट दीजिए आप। वो कहाँ है विनोद? नहीं आया है? ये सेल कहाँ है विनोद? इसका इसका जल्दी दोस्त। अरे यार, हम्म, क्या कह रहे हो?
नहीं नहीं, चेक करवा के आओ उसको। गाइस मेरी आवाज़ आ रही है अभी आपको? चेक करिए जल्दी से, अभी आवाज़ आ रही है आपको? हाँ नहीं, माइक में थोड़ा प्रॉब्लम था शायद, मुझे लग रहा है इसकी बैटरी। अभी आ रही है आवाज़ आ रही है आपको सारे बच्चों को? चलिए थैंक यू, हम आगे बढ़ते हैं। तो हर एक ये जिम्मेदारी है नागरिक की कि वो क्या करेगा, वो पर्यावरण को सुरक्षित करने का काम करेगा, नेचुरल एनवायरनमेंट को ठीक करने का काम करेगा, जिसमें आपका नदी हो गई, आपकी नहरें हो गई, वाइल्ड लाइफ इसके अंदर हो गया, और सभी जीव मात्र के प्रति क्या रखेगा, वो दया रखेगा। तो ये हर नागरिक की जिम्मेदारी है। इसके अलावा to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform. एक एक नागरिक की ये जिम्मेदारी है, उसकी व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि वो क्या करेगा, एक साइंटिफिक टेम्पर जो है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण जो है, वैज्ञानिक जो उसकी सोच है, उसको डेवलप करने का काम करेगा। और उसके अंदर क्या होना चाहिए, ह्यूमनिज्म होना चाहिए। सभी लोगों के ह्यूमनिज्म का मतलब आपको क्यों मानववाद चाहिए, क्योंकि मानववाद में व्यक्ति पे, व्यक्ति के विचारों पे, उसकी उसकी पर्सनल लाइफ पे फोकस करा जाता है, है ना। हम अगर हम बात करेंगे, एक थ्योरी है आ, बहुत पॉलिटिकल साइंस में बड़ी फेमस है वो, और फिलोसफी में भी पढ़ाई जाती है, होमोमेंसुरा। उसमें मानव को ही ऑलमाइटी माना जाता है, यानी कि मानव का इंटरेस्ट ही सबसे इम्पोर्टेंट होता है, बाकी कुछ नहीं। यानी हायरार्की में मानव को ही, ह्यूमन बीइंग को ही क्या रखा गया है, टॉप पे रखा गया है। तो आपको क्या करना है, उसके प्रति उसको ह्यूमनिज्म की तरफ आपको क्या करना है, आगे बढ़ना है। स्पिरिट रखनी है आपको इंक्वायरी की, हमेशा नई नई चीज़ें जो है आप इंक्वायरी करते रहें, नई नई चीज़ें खोजते रहें, ढूंढते रहें, कैसे लोगों को इजीनेस प्रोवाइड कर सकते हैं, जीवन को बेहतर बना सकते हैं, उस पर आपको हमेशा काम करते रहना चाहिए। और साथ ही साथ में रिफॉर्म, यानी हमेशा जब आप इंक्वायरी करेंगे और जब आपको लगता है सोसाइटी में कुछ कमियां हैं, कोई प्रॉब्लम है, और उसको क्या किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है, उनके जीवन को और बेहतर बनाया जा सकता है, तो उसके लिए हर व्यक्ति की ये जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, उसके अंदर साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करे, ह्यूमनिज्म डेवलप करे, और एक इंक्वायरी की और रिफॉर्म रिफॉर्म की जो स्पिरिट है उसके अंदर गाइस होनी चाहिए। यह हर एक व्यक्ति की क्या है, जिम्मेदारी है। एफ फिर से बताइए। हाँ मैं बता देता हूँ, ऐप से बताइए। अच्छा ऐप से मैं बता देता हूँ, चलिए। अच्छा वो माइक की आवाज़ नहीं आई थी, मंजू कह रही है ऐप से बता दीजिए। चलिए गाइस सुनिए ध्यान से, यहाँ पे सारे बच्चों को ध्यान रखना है, to value and preserve the rich heritage of our composite culture. एक एक नागरिक की जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, हमारी जो कंपोजिट कल्चर है उसको क्या करे, वैल्यू करे, राइट, और उसको प्रिजर्व करने का काम करे, राइट। सारे सारे बच्चों को मैं यहाँ पे ये बता रहा था कि जो हमारी जो कल्चर है, हमारी जो हेरिटेज है वो कैसे डेवलप हुई है, वो उसको डेवलप होने में सदियाँ लगी हैं। यानी हमारे यहाँ पे बहुत सारे इन्वेजन्स हुए, हमारे यहाँ पे अनेक तरह के लोग आए, है ना, अलग अलग ट्रेडिशंस को मानने वाले लोग आए और यहाँ पे आने के बाद में वो यहाँ पे स्टे किए और स्टे किए तो हमारे साथ बिहेव किए। कई लोगों ने तो यहाँ पे शादी ब्याह भी किए, राइट। तो वो सभी ने आकर के क्या किया गाइस, यहाँ पे हमारी जो जो हेरिटेज है, हमारी जो कंपोजिट कल्चर है उसको बढ़ाने का काम किया। मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, मैंने एग्जाम्पल दिया था कि हम जब आर्किटेक्चर की बात करते हैं, स्थापत्य कला की बात करते हैं, तो स्थापत्य कला में जब हम टेम्पल आर्किटेक्चर की बात करते हैं, है ना, शाम को हमारी क्लास भी चल रही थी, मंदिर स्थापत्य कला की जब हम बात करते हैं तो हमारे यहाँ पे मंदिर कैसी होती थी, आयताकार या फिर यानी स्क्वायर शेप या रेक्टेंगुलर, आयताकार हुआ करती थी। हमारे यहाँ पे शिखर जो होते थे, है ना, वो शिखर के अलग अलग टाइप हैं। लेकिन जब इस्लामिक स्थापत्य कला आई तो हमारे यहाँ पे जो आर्किटेक्चर है उसमें और एक ब्यूटी आई, भव्यता आई इसके अंदर, है ना, उसका साइज बढ़ गया। आप यहाँ पे देखेंगे हमारे जितने भी आर्किटेक्चर, हमारे यहाँ पे आर्किटेक्चर बिल्डिंग्स हैं, उनमें सभी में क्या है, डोम का इस्तेमाल होना स्टार्ट हो गया, है ना। आप देखेंगे ऊपर उसके जो छतरी होती है वो उसी की देन है, डोम साथ ही साथ। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे आप जो चार मीनारें देखते हैं गार्डन वगैरह में कहीं पे, तो मीनार का जो इस्तेमाल देखते हैं मंदिरों में भी इस्तेमाल किया जाता है, तो वो क्या है, वो इस्लामिक स्थापत्य कला की देन है। इसके अलावा ब्यूटिफिकेशन के लिए एक टेक्निक इस्तेमाल की जाती थी, पित्रादुरा, है ना, जाली का इस्तेमाल, जो बिल्डिंग्स हैं उनके अंदर जाली का इस्तेमाल रोशनी के लिए, जो उसमें प्रकाश आए उसमें क्या है, जैसे ताजमहल देख लो आप, वहाँ पे क्या है, जाली का इस्तेमाल किया हुआ है, तो वो क्या है, वो इस्लामिक स्थापत्य कला का प्रभाव है। इसके अलावा हमारे यहाँ पे 300 साढ़े तीन सौ साल तक अंग्रेज रहे, उससे पहले अलग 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 कम्युनिटियों से लोग हमारे यहाँ पे आए, और जब यहाँ पे आए तो वो यहाँ पे रहे, लोगों के साथ बिहेव किया, उन्होंने शादियाँ की, विवाह किए। तो इस इन सभी के चलते सदियों लग गई हमारी कल्चर को, हमारी हेरिटेज को रिच होने में। तो हर एक नागरिक की ये जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, हमारी जो कंपोजिट कल्चर है उसका क्या करे, सम्मान करे, उसका वैल्यू करे, उसको प्रिजर्व करने का काम करे, उसे सुरक्षित रखने का काम करे, राइट। तो ये हर एक नागरिक की जिम्मेदारी है। हम आपको ये बता रहे थे गाइस कि अभी बहुत सारे लोगों में, है ना, ज़्यादातर का मानना है, ज़्यादातर ऐसा सोचते हैं, उधर आप जाएंगे यूपी के अंदर तो जैसे अभी एक अफवाह है, अफवाह क्या है, ये ताजमहल की जगह पे क्या है, शिव मंदिर है, है ना। अब वो है भी या नहीं भी है, है ना, एएसआई वाले देखेंगे, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वाले देखेंगे, लेकिन अगर इस पे विवाद चलेगा, इस पे और जोर चलेगा, तो क्या पता किसी के दिमाग में, क्या पता किसी ने भांग खाई हो, ऐसी कोई गवर्नमेंट आ जाए तो वो ताजमहल को तोड़ दे, जो गलत है, नहीं होना चाहिए। अभी उसके अंदर क्या है क्या नहीं है उसको, उसकी आवश्यकता नहीं है, उस पर डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। बट वो क्या है, वो हमारी अभी पहचान बन गया है, उससे हमको रेवेन्यू आता है, उससे हमारे यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, है ना कि नहीं, वो वो सेवन वंडर्स में वो शामिल है। तो अब वो क्या है, हमारी कल्चर बन चुका है, हमारी हेरिटेज बन चुका है, हमारी विरासत बन चुका है, तो उसको प्रिजर्व करने का हमारा काम है, यानी इसको किया जाना चाहिए। इसके अलावा ऐसी बहुत सारी इमारतें हैं जिन पे लेकर के विवाद है। अभी कुतुब मीनार को लेकर के एक बड़ा और विवाद स्टार्ट हो गया है, यानी वहाँ पे भी उसको बुद्ध, जैन और हिंदू रिलीजन से जोड़ करके देखा जा रहा है, ठीक है कि नहीं। तो हो सकता है, अरे भैया ये अंडरस्टूड सी बात है, है ना, क्योंकि हमारे यहाँ पे, यहाँ सनातन धर्म की जब हम बात करते हैं तो हिंदुज्म सबसे पहले आया, इस्लाम बाद में आया है, है कि नहीं। तो वो तोड़ के ही बनाया होगा, नॉर्मल सी बात है। अब वो बना दिया, अभी तो डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे ना, अभी आप उससे क्या करिए, आप लोगों को बताइए, आप उसको प्रदर्शित कीजिए, आप उसको टूरिस्ट डेस्टिनेशन प्लेस बनाइए, राइट, उसके आसपास कुछ और करा दीजिए आप, है कि नहीं। तो जब कोई भी फॉरेनर इधर आएगा तो वो ऐसा थोड़ा ना है कि सिर्फ और सिर्फ कुतुब मीनार देखने आएगा, है ना, वो रेड फोर्ट भी देखेगा, वो कुतुब मीनार भी देखेगा, वो साउथ के मंदिरों में भी जाएगा। तो हमारे यहाँ पे लोगों को रोजगार मिलेगा, हमारे यहाँ पे पैसा आएगा, फॉरेक्स रिजर्व हमारा बढ़ेगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे तो बेहतर है। यानी ये आलतू फालतू की चीज़ों के बारे में नहीं, यानी इससे हमारी रिच हेरिटेज क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, है कि नहीं। तो वो सब नहीं होना चाहिए। अगला जो हमने पॉइंट बताया, to to protect and improve the natural environment including forest. हर एक नागरिक की, हर एक व्यक्ति की ये जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करे, जिसमें फॉरेस्ट शामिल है, जिसमें लेक शामिल है, जिसमें रिवर्स शामिल है, जिसमें वाइल्ड लाइफ शामिल है। हर एक नागरिक की ये जिम्मेदारी है कि वो जीव मात्र के प्रति दया रखे। हर एक नागरिक ये ये इंश्योर करें कि बिना लेक के, बिना फॉरेस्ट के, बिना रिवर्स के, बिना वाइल्ड लाइफ के हमारा इंडिपेंडेंट लाइफ नहीं है।
हमारा स्वतंत्र जीवन नहीं है कि आप सोचें कि बिना पानी के, बिना जंगल के, बिना पेड़ पौधों के आप सर्वाइव कर पाएँ, तो ऐसा संभव नहीं है। आपने कोविड में इस ये सिचुएशन से आप गुजर चुके होंगे। ऑक्सीजन सिलेंडर की रेट्स आपको पता हो जानी चाहिए, और रेट के अलावा मिल ही नहीं रहा ना, आप लाख रुपए भी दे रहे हैं तो भी आपका ऑक्सीजन सिलेंडर अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, क्योंकि है ही नहीं। तो हर एक नागरिक की ये जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसको प्रोटेक्ट करने का काम करे, फॉरेस्ट को बचाए। पेड़ लगाना बहुत आवश्यक है। आप अपने जीवन में, आप अपने जीवन में क्या करेंगे, आपकी ये ड्यूटी है, आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप अगर मान लेते हैं एक पेड़ लगा रहे हैं तो आप सौ बेटों का क्या कर रहे हैं, पालन पोषण कर रहे हैं। आप, आप चाइल्डहुड प्रोवाइड कर रहे हैं, आप केयर प्रोवाइड कर रहे हैं, किसके लिए, सौ बेटों के लिए। अगर आप क्या कर रहे हो, एक पेड़ लगा रहे हो तो, तो ये क्या है, सिद्धांत है बेसिकली। तो आपको क्या करना चाहिए, जितने भी लोग हैं उन सभी का ये नैतिक उत्तरदायित्व है, जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करे, फॉरेस्ट को संवर्धित बढ़ाने का काम करे, लेक्स को प्रिजर्व करे, रिवर्स को प्रोटेक्ट करे। हमने आपको ये भी बताया था आईपीसीसी की रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले वक्त में two thousand twenty, two thousand seventy तक ये जो हिमालय की जो बर्फ है, आइस है, वो मेल्ट हो जाएगी, वो पिघल जाएगी। और पिघल जाएगी तो गंगा में, यमुना में पानी नहीं आएगा, और पानी नहीं आएगा तो कैसी हालत होगी, क्या खेती करेंगे आप, कैसे करेंगे, पानी कैसे पिएंगे, जानवरों को कैसे पिलाएंगे, है कि नहीं, क्योंकि सबसे बड़ी रिवर यही है। तो ये तब संभव है जब आप क्या करो, नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करो, नदियों को बचाने का काम करो, नहरों को बचाने का काम करो, वाइल्ड लाइफ को बचाने का काम करो। तो ये गाइज हमने बताया था। इसके अलावा हमने आपको बताया था कि हर एक नागरिक की जिम्मेदारी है कि वो साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करे, है ना, अंधविश्वासों पे भरोसा ना करे। उसकी सोच कैसी होनी चाहिए, वैज्ञानिक, तर्क करे, लॉजिक करे और उसके बाद में डिसीजन ले। तो ये हर एक नागरिक की क्या है, जिम्मेदारी है कि वो साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करे। उसके अंदर मानववाद होना चाहिए, ह्यूमनिज्म होना चाहिए, साथ ही साथ में उसके अंदर क्या होनी चाहिए, इंक्वायरी करने की स्पिरिट होनी चाहिए, रिफॉर्म करने की स्पिरिट होनी चाहिए कि सोसाइटी में अगर कोई कुछ गलत है, कुछ उसमें कमी है, तो उसको क्या करे, बढ़ाने का काम करे। हमेशा उनका एटीट्यूड कैसा होना चाहिए, इंक्वायरी वाला उसका एटीट्यूड होना चाहिए, हमेशा जांच करने वाला, परखने वाला और रिफॉर्म करने वाला कि मैं इसमें कुछ सुधार लेकर के आऊँगा, कुछ व्यवस्थाओं में चेंज लेकर के आऊँगा। तो ये हर एक नागरिक की क्या है गाइस, जिम्मेदारी है। इसके अलावा to safeguard public property, हर एक नागरिक की ये जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, जो पब्लिक प्रॉपर्टी है, जो सार्वजनिक संपत्ति है, उसको क्या करे, सुरक्षा प्रोवाइड करे, उसको सेफ गार्ड प्रोवाइड करे। एंड टू एब्जॉर्ब वायलेंस, और जो हिंसा है उससे क्या रहे, दूर रहे, यानी हिंसा ना करे और जो पब्लिक प्रॉपर्टी है उसका क्या करे, सुरक्षा प्रोवाइड करे, राइट। एक सेकंड गाइस।
इसके अलावा गाइज जो हमारे नागरिकों के कर्तव्य हैं, to strive toward excellent in all sphere of individual. हर एक व्यक्ति, हर एक नागरिक की ये जो ड्यूटी है, जिम्मेदारी है कि वो क्या करे, चाहे जीवन का कोई भी क्षेत्र क्यों ना हो, हमेशा उसमें एक्सीलेंस की तरफ, उच्चता की तरफ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीनेस की तरफ वो जाए, आगे की तरफ बढ़े। जीवन के किसी भी, यानी व्यक्तिगत जीवन के किसी भी क्षेत्र में हमेशा व्यक्ति को क्या करना चाहिए, आगे बढ़ते रहना चाहिए। And collective activity so that the nation constantly rises level to higher levels of endeavours and achievement. इसलिए और सभी जितने भी हैं वो कलेक्टिव प्रयास करें सो that कि हमारा जो देश है, हमारा जो राष्ट्र है, वो लगातार, हाँ हमारा जो देश है वो लगातार जो अचीवमेंट्स हैं, जो उपलब्धियां हैं और अन्य हमारी जो जितने भी उच्च लेवल की जो अचीवमेंट हो सकती हैं उनको हमेशा प्राप्त करता रहे, उसके लिए लायलायत रहे, उसके लिए आगे वो बढ़ता रहे। तो हमारा देश लगातार नई बुलंदियों को छुए, नई स्पिरिट के साथ काम करे, तो उसके लिए हर एक व्यक्ति को क्या करना चाहिए, व्यक्तिगत जीवन के जितने भी क्षेत्र हो सकते हैं उनमें हमेशा ऊंचाई, उसमें एक्सीलेंस वो प्रदर्शन करता रहे। जैसे आप अगर आईएएस बनने जा रहे हैं तो आपको अपने लेवल पे जितना संभव हो सकता है, आप ऐसा ना सोचिए कि मुझे पेमेंट मिल रही है इसलिए मुझे काम करना है, मुझे मेरे लोगों के लिए काम करना है, मेरे देश के लिए काम करना है। पेमेंट एक पार्ट हो गया, उससे मेरा जीवन चल रहा है, सफिशिएंट है, मुझे खाने के लिए मिल रहा है, मेरी ज़रूरतें पूरा हो रही हैं, सफिशिएंट है। लेकिन मेरा देश जो है वो क्या है, आगे बढ़ना चाहिए, उसमें सुधार होने चाहिए, ये होना चाहिए। अंतिम जो है हमारा, जो कि इलेवेंथ नंबर का ड्यूटी है, इसको जोड़ा गया है अमेंडमेंट करके 86 2002, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, हर एक पेरेंट्स की, यानी who is a parents और guardian to provide opportunity for the education to his child और as the case may be walk between the age of six and fourteen year age group. हर एक व्यक्ति, हर एक बच्चा, देखिए शिक्षा पाने का अधिकारी हमने आपको बताया था। एजुकेशन क्या है, फंडामेंटल राइट है। एजुकेशन फंडामेंटल राइट के साथ साथ में स्टेट की ड्यूटी है। देखो आर्टिकल 21 ए पढ़ाया था, ये तो फंडामेंटल राइट हो गया। आर्टिकल 45 पढ़ाया था आपको, ये डीपीएसपी हो गया, स्टेट की जिम्मेदारी, ठीक है कि नहीं। अब यहाँ पे जो 51 ए और 51 ए का इलेवेंथ जो ड्यूटी है वो ये है, वो ड्यूटी नागरिकों की है। नागरिकों की मतलब पेरेंट्स की और गार्जियंस की। तो पेरेंट्स, हर एक पेरेंट्स और हर एक गार्जियन की ये ड्यूटी है कि वो अपने बच्चों को जिनकी उम्र 6 से 14 साल है उनको एजुकेशन प्रोवाइड करे, उनको एलिमेंट्री एजुकेशन शिक्षा प्रोवाइड करे। ये हर एक पेरेंट्स की, हर एक गार्जियन की क्या है, नैतिक ड्यूटी है, राइट। तो गाइस ये क्या है, 11 ड्यूटी है, 11 हमारे पास में क्या है, कर्तव्य है जो किनके हैं, नागरिकों के हैं, जिनको पूरी ईमानदारी के साथ में उनको क्या करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए। तो यहाँ पे आप मुझे बताएं, ऐसा कोई महानुभाव है जिस बच्चे को ये समझ में नहीं आया है? आंसर करिए जल्दी से। ये क्लियर है Fundamental Duties? कोई भी ऐसा बच्चा जिसको समझ में नहीं आया है जल्दी पूछ सकते हैं आप, फिर हम आगे बढ़ते हैं। भाई आंसर कीजिए, डू इट फास्ट. अगर ये क्लियर है तो हम पार्ट फिफ्थ स्टार्ट कर रहे हैं। फंडामेंटल अगर ड्यूटी समझ आ गई है तो आपको, सभी बच्चों को जल्दी बताइए, आंसर करिए जल्दी गाइस, जल्दी आंसर करें आप। चलिए नाउ नेक्स्ट जो हमारा है guys that is part fifth. चलिए, और पार्ट फिफ्थ है, देखिए मेंस में आपसे पूछा जाएगा, <coughs> मेंस में आपसे fundamental duty, fundamental right, directive principle of state policy बहुत पूछे जाते हैं। पीटी में तो है ही है, इंटरव्यू में भी बहुत पूछा जाता है आपसे। मतलब अगर आपसे बात होगी ना वो इसी आधार पे होगी और कुछ बात नहीं बनेगी, है ना, इन्हीं चीज़ों पे होगी। देखिए इंटरव्यू सारा सारा चलता किस पे है, इंटरव्यू चलता है, देखो आपका राइटिंग स्किल्स वो देख चुके हैं मेंस के अंदर, ठीक है। अब बस वो आपको आपसे रूबरू होना चाहते हैं कि आपकी सोच कैसी है, है कि नहीं। ऑलमोस्ट वैसे उनको पता चल गया है मेंस के माध्यम से, लेकिन देखिए एग्जामिनर जो है, कोई बात नहीं कृष्ण कुमार जी, देखिए मैं बता रहा था आपको, आपको जब आप एग्जामिनेशन के लिए जा रहे हैं और स्पेशली जब आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, जब आप मेंस दे चुके हैं तो अब क्या है, आपका एक काम रह गया है, बस जो एग्जामिनर है, जो कमीशन है, बस वो आपसे रूबरू होना चाहता है, है ना, आपकी सोच कैसी है वो देखना चाहता है, आप दिखने में कैसे हैं वो चेक करना चाहता है।
आपका प्रेजेंटेबल माइंड है या नहीं है, है ना। आप अपनी बातों को सिर्फ लिख के ही बता सकते हैं कि बोल के भी बता सकते हैं, यानी लिखने में और बोलने में कोई अंतर है आपके में, ये चेक करना चाहता है। आप कितनी जल्दी, कितना बेहतर तरीके से आंसर देते हैं, आपका हाव भाव कैसा रहता है, है ना। आंसर देते टाइम पे आपके चेहरे के हाव भाव कैसे होते हैं, आपका हाथों का जो जेस्चर है वो एक्सप्रेशन कैसा रहता है, वो सब चेक करना चाहते हैं। आप बैठते कैसे हैं, आपका जो स्टाइल है वो कैसा है, ये सब चेक करना चाहता है। तो इसके साथ साथ अगर ये सारी चीज़ें आपके अंदर हैं तो एग्जामिनर की प्रायोरिटी रहती है। देखिए, हाँ, एक कई सारे लोग हैं लेकिन उनमें एक जो हैं परम श्रद्धेय हैं और हमारे आचार्य भी रहे हैं, तो उनका उनका कहना है कि अगर एग्जामिनर अगर उसने ठान लिया कि आपका सिलेक्शन करवाना है तो वो पूछेगा आपके मामा का नाम क्या है, और अगर उसने सोच लिया, उसने ठान लिया कि इसको रिजेक्ट करना है, इसको सिलेक्शन नहीं दिलवाना है, तो वो पूछेगा मेरे मामा का नाम क्या है। तो गाइज ऐसे सिंपल सी बात है। तो आपको क्या करना है, पॉजिटिव रहना है और ये जो चीज़ें हम लोग बता रहे हैं उसको डेवलप करना है, अच्छे से डेवलप करना है, राइट। चलिए चलिए अच्छा आगे बढ़ रहे हैं हम लोग और पार्ट दैट इज फिफ्थ पे हम लोग बात करेंगे। पार्ट फिफ्थ को हम लोग गाइज अभी स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। चलिए, सो पार्ट फिफ्थ की जब हम बात करते हैं तो इसमें क्या है गाइज, अब आपका यूनियन स्टार्ट हो गया है, यानी आपका जो संघ है अब क्या हो गया है, स्टार्ट हो गया। तो संघ में क्या क्या आता है, वेरी इंपॉर्टेंट। आज हम अभी पढ़ने वाले हैं स्टार्टिंग में प्रेसिडेंट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट, यानी हम राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को पढ़ेंगे और उसके बाद में सरकार का फॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं। प्रेसिडेंट की पावर्स देखेंगे, लेकिन सिस्टमेटिक आर्टिकल वाइज हम लोग उसको देखेंगे और बाद में जब पूरा का पूरा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन खत्म हो जाएगा फिर मैं आपको पूरा एक ओवरव्यू दे दूंगा सारा। पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो सारा कुछ हो ही जाएगा, अब मेंस का ओवरव्यू मुझे देना होगा, मैं कंटेंट आपको प्रोवाइड करा दूंगा, एक्सप्लेनेशन आपकी हो जाएगी। तो फिर उसके बाद में आपको कोई हर्डल नहीं होने वाली, राइट। एक एक जो चीज़ें हैं वो आपको क्लियर हो जाएंगी, कुछ भी ऐसा है जो बचने वाला नहीं है। नाउ जब हम यूनियन की स्टार्ट करते हैं, आपसे पूछा जाता है यूनियन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से पार्ट में, तो सारे बच्चों को पता होना चाहिए पार्ट फिफ्थ के अंदर क्या है, यूनियन है, यानी संघ की बात की गई है। संघ की बात कहाँ की गई है, भाग पांच के अंदर, पार्ट फिफ्थ के अंदर की गई है, ठीक है कि नहीं। और भाग जो पांच है, पार्ट फाइव है, वो आर्टिकल 52 से स्टार्ट हो रहा है। तो पहले पता होना चाहिए कि आर्टिकल 52 के अंदर है क्या। तो गाइज यहाँ पे है द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यानी भारत के राष्ट्रपति।
भारत के राष्ट्रपति। तो लिखेंगे there shall be a president of India, यानी भारत के क्या होंगे गाइज, एक राष्ट्रपति होंगे। सिर्फ यही क्या है आर्टिकल 52 के अंदर है, जो आपको पता होना चाहिए। भारत के एक राष्ट्रपति होंगे। अब भारत के राष्ट्रपति होंगे, देन उसके बाद क्या, आर्टिकल 53 कहता है एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन के बारे में, यानी जो यूनियन है, जो संघ है, उसकी जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो किसके पास में होगी, राइट, वो कौन एक्सरसाइज करेगा, कैसे एक्सरसाइज करेगा। तो गाइज यहाँ पे याद रखना है, the executive power of union shall be vested in the president and shall be exercise by him either directly और थ्रू और through officer subordinate to him in accordance with this constitution. यानी कि यहाँ पे ये जो हमारा पॉइंट वन है, क्लॉज वन जो है, वो कहता है जो एग्जीक्यूटिव पावर है यूनियन की, वो किसके अंदर वेस्ट होगी, वो किसके अंदर अंतर्निहित होगी, वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के अंदर क्या होगी, अंतर्निहित होगी, यानी राष्ट्रपति के अंदर होगी। और वो उसको या तो खुद या तो ही एक्सरसाइज हिमसेल्फ, यानी वो इसको <coughs> या तो वो खुद एक्सरसाइज कर सकते हैं, डायरेक्टली उसको एक्सरसाइज कर सकते हैं, या अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स के माध्यम से उसको एक्सरसाइज कर सकते हैं। अब प्रेसिडेंट के जो सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स होते हैं वो कौन होते हैं, council of ministers headed by prime minister, यानी जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड होते हैं, वो चेयरमैन होते हैं, राइट। तो उनके माध्यम से राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं भाई, अपनी एग्जीक्यूटिव पावर्स को एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमारा सेकंड क्लॉज है, पॉइंट है, without prejudice to the generality of the foregoing provisions the supreme commander of the defence forces of the union shall be vested in the president and exercise thereof shall be regulated by law. यानी बिना किसी प्रेजुडिस के, बिना किसी पूर्व धारणा के, बिना किसी कानून के यहाँ पे ये सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि जो हमारे पास सेनाएं हैं, यानी we have three arm forces, हमारे पास में नेवी, आर्मी और यहाँ दैट इज एयर फोर्स। तो ये तीनों जो सेनाएं हैं, इन तीनों सेनाओं के जो कमांडर इन चीफ होंगे, यानी सर्वोच्च सेना अधिकारी, सेनापति, वो कौन होंगे, राष्ट्रपति होंगे। तो ये गाइज आपको क्लियर है आर्टिकल 53, यस और नो, जल्दी बताएं। अगर आर्टिकल 53 क्लियर है सारे बच्चों को तो जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। हाँ, मैं कृष्णन जी आपको क्लियर कर देंगे, बता देंगे आपको, चिंता ना करें आप। अभी फिलहाल आंसर बताइए आपको, अगर ये क्लियर है तो सारे बच्चों को। 53।
आर्टिकल 53 क्लियर है तो बताएं। एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन की बात की जाती है तो executive power of union shall be vested in president of India, यानी जो संघ है उसकी जो कार्यपालक शक्ति होगी वो राष्ट्रपति के अंदर अंतर्निहित होगी और राष्ट्रपति या तो खुद यानी स्वयं या अपने सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स के माध्यम से उसको एक्सरसाइज करेगा। राष्ट्रपति बिना किसी पूर्व धारणा के, बिना किसी प्रेजुडिस के तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेना अधिप-, सेना अधिकारी होगा, सेनापति होगा। ये दो चीज़ें थी। अगर ये सारे बच्चों को क्लियर हैं तो जल्दी बताइए, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। Is it clear to all of you और नॉट गाइस, जल्दी बताएं। इसके बाद में गाइस हम लोग बात करते हैं, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है आपको, एक एक बच्चे को पता होना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। और पीटी, पीटी में यूपीएससी का हो या किसी और स्टेट पीसीएस का, पीटी में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, जो राष्ट्रपति का जो चुनाव है उसके बारे में ये पूछा जाता है, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट, राइट। तो ध्यान रखेंगे, the president shall be elected by member of an electoral college. राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो इलेक्टोरल कॉलेज के मेंबरों के माध्यम से होता है और उसमें कौन शामिल रहता है, consisting of the elected members of both houses of parliament, यानी इलेक्टेड मेंबर होने चाहिए both houses of parliament, Lok Sabha के प्लस राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर होने चाहिए, इलेक्टेड मेंबर होने चाहिए, इलेक्टेड मेंबर होने चाहिए। एक एक बच्चे को पता होना चाहिए दोनों सदनों के इलेक्टेड मेंबर। मैं क्यों आपको बता रहा हूं, देखिए भाई, यहाँ पे जब हम बात करेंगे लोकसभा के बारे में तो लोकसभा में जो मैक्सिमम मेंबर हो सकते थे वो पाँच सौ बावन हो सकते थे, 552 हो सकते थे। अभी क्या है, 104 अमेंडमेंट के माध्यम से इनकी जो संख्या है, यानी कि पहले लोकसभा के अंदर दो कैंडिडेट को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नॉमिनेट करते थे और वो एंग्लो इंडियन समुदाय से हुआ करते थे, यानी कि अगर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन लोकसभा में नहीं है तो राष्ट्रपति ऐसे दो व्यक्तियों को क्या कर सकते थे, उसमें नॉमिनेट कर सकते थे। तो उनकी संख्या को अब क्या है गाइस, खत्म कर दिया गया है। ये दो हुआ करती थी एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लोगों के रिप्रेजेंटेशन कहाँ पे, लोकसभा में, और एक की अपॉइंटमेंट होती थी लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ स्टेट के अंदर, जिसको गवर्नर ऑफ स्टेट करता था। लेकिन दोनों ही प्रोविजन अभी क्या है, स्टिक ऑफ कर दिए गए, हटा दिए गए। तो अब गाइज आपकी 550 मिनिमम नंबर रह गया। नाउ इसमें भी क्या है गाइज, यहाँ पे जो चुनाव हो रहा है भाई वो यानी कि यहाँ पे 543 लोगों का है ना, पांच सीटें वो नहीं भरी जाती हैं। अभी आप देखेंगे तो इस पे क्या हो रहा है गाइस, यहाँ पे 543 अभी सीट हैं जिन पे क्या होता है, चुनाव होता है।
जब हम बात करेंगे राज्यसभा के बारे में तो राज्यसभा में 250 सीट हो सकती हैं, 250 250 सीट मैक्सिमम हो सकती हैं, लेकिन इनमें से जो 238 सीट हैं वो तो क्या है, उस पर तो चुनाव होता है, और 12 जो लोग हैं उनको प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नॉमिनेट करते हैं। अगर आ, कोई भी व्यक्ति आर्ट, लिटरेचर यानी कला, विज्ञान, समाज सेवा, अगर उसका एक्सपर्ट है, चार फील्ड इसके अंदर मेंशन है, तो उसमें क्या करेंगे, राष्ट्रपति महोदय ऐसे बारह लोगों को राज्यसभा के लिए नाम निर्देशित करेंगे, यानी कि उनको नॉमिनेट करेंगे, ठीक है कि नहीं। तो अब आपको पता होना चाहिए राष्ट्रपति के चुनाव में सिर्फ और सिर्फ नॉमिनेटेड व्यक्ति ही पार्टिसिपेट करेंगे, किसके, लोकसभा के और राज्यसभा के, राइट, यानी बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट। तो आप सारे बच्चों को पता होना चाहिए इलेक्टोरल कॉलेज ऑफ प्रेसिडेंट में कौन शामिल होगा, MP of Lok Sabha plus Rajya Sabha, but यहाँ पे क्या लिखेंगे, इलेक्टेड, यानी निर्वाचित ही होना चाहिए। इसके अलावा और कौन पार्टिसिपेट करेगा, the elected member of the legislative assemblies of the state plus UTs. इसके अलावा यहाँ पे जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, यानी लेजिस्लेटिव असेंबली में कौन होगा, एमएलए, तो एमएलए उसमें पार्टिसिपेट करेंगे। एमएलए हमारे जितने भी स्टेट हैं उन सभी में 28 स्टेट हैं, उन सभी के इलेक्टेड एमएलए क्या करेंगे, इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। प्लस यूटीज जो हैं हमारे पास, अब यूटीज की अगर बात करेंगे तो तीन यूटी हैं जहाँ पे क्या है, विधानमंडल है, लेजिस्लेचर है। एक तो दिल्ली हो गया, एक जम्मू कश्मीर हो गया आपके पास में, और एक किसी को पता है क्या कौन सा है, पुदुचेरी। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ के जो एमएलए हैं वो भी पार्टिसिपेट करेंगे, और वो क्या करेंगे, इलेक्टोरल कॉलेजेस का निर्माण, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्टोरल कॉलेजेस का निर्माण करेंगे। अगर ये आर्टिकल 54 सारे बच्चों को समझ में आ गया है तो एक बार मुझे बता दीजिए, is it clear to all of you और नॉट? सारे बच्चे जल्दी बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट है। 54 electoral college of president of India, आपको क्लियर है या नहीं, जल्दी बताइए। सारे बच्चे आंसर करिए जल्दी से, अगर ये क्लियर है तो आंसर करिए जल्दी से। 54 very important, is it clear to all of you और नॉट? जल्दी बताइए भैया। मंजू जी कह रही हैं क्लियर है, धन्यवाद मंजू जी। और बाकी बच्चे?
अरे भैया बाकी भी बताइए जल्दी जल्दी से, अगर क्लियर है तो, और अगर नहीं है तो फिर रिपीट कर देते हैं हम लोग। अरे कोई भी ऐसा महान व्यक्ति जिसको ये क्लियर नहीं है, थोड़ा जल्दी बताइए। मुझे आपके मैसेजेस नहीं मिल रहे हैं। प्रिया, प्रियंका बोल रही है क्लियर है। चलिए देखो हम आगे बढ़ते हैं, अगर क्लियर है तो। दूसरा इंपॉर्टेंट आता है हमारे पास, that is मन, मनप्रीत जी आंसर दे रही हैं, क्लियर है। चलो धन्यवाद मनप्रीत जी, बहुत ही बढ़िया। Now very important, that is manner of the election of the president. हम बात करते हैं इलेक्शन, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शन के मैनर के बारे में। ये सबसे टिपिकल काम है भाई। जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शन का जो मैनर है, जो तरीका है, वो कैसा है, बिल्कुल बहुत ही कह सकते हैं कि टिपिकल है। देखिए एक एक बच्चों को पहले तो ये क्लियर करो, पीटी का एक क्वेश्चन आता है, आपसे पूछा जाता है राष्ट्रपति का चुनाव डायरेक्ट होता है या इनडायरेक्ट? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। तो गाइस राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो कैसा होता है? अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट होता है, यानी कि जो लोग सीधे इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते। जैसे सरपंच के चुनाव में, मेंबर के चुनाव में, है ना, एमएलए और एमपी के चुनाव में लोग सीधे पार्टिसिपेट करते हैं, ऐसे राष्ट्रपति के चुनाव में सीधे पार्टिसिपेट नहीं करते। उनके बिहाफ पे कौन, एमएलए और एमपी क्या करते हैं, राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, राइट। तो अप्रत्यक्ष चुनाव होता है गाइस। अब अप्रत्यक्ष चुनाव तो हो गया भाई, आपको पता है। चलिए सर आप देख लेना, आप आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए अब आपको पता चल गया कि राष्ट्रपति का जो चुनाव है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन है, अप्रत्यक्ष चुनाव होता है, जिसको election commission, election commission of India conduct कराता है, चुनाव करवाता है इसको, ठीक है। अब प्रॉब्लम यह है कि हमारा देश बड़ा देश है, पॉपुलेशन ज़्यादा है, पॉपुलेशन ज़्यादा के बावजूद ये पॉपुलेशन अलग-अलग समुदायों की है, अलग-अलग धर्मों की है, अलग-अलग सेक्ट्स की है, अलग-अलग यहाँ पे ट्रेडिशंस को मानने वालों की है। अब वैसी सिचुएशन में हमारे पूरे देश से एक राष्ट्रपति को चुनना और ऐसे व्यक्ति को राष्ट्रपति चुनना जिसको सभी लोगों का समर्थन हो, ये असंभव बात है। एक व्यक्ति को सारे लोग पसंद करें, ये क्या है, असंभव बात है। अब ऐसी सिचुएशन में कैसे गाइस एक व्यक्ति को राष्ट्रपति चुना जाए जिसको सभी समुदायों का समान रूप से क्या मिले, प्रतिनिधित्व मिले और उसके लिए सम्मान भी मिले। तो ये बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है, इतना आसान काम नहीं है। तो इसकी जो प्रक्रिया है वो और टिपिकल हो जाती है।
इन्हीं चीज़ों के चलते इसकी जो प्रोसेस है वो कैसी हो जाती है और ज़्यादा टिपिकल हो जाती है। तो अब इसमें क्या है, हर संभव ये कोशिश की जाती है कि राष्ट्रपति के चुनाव में क्या हो, एक रूपता बरती जाए, यूनिफॉर्मिटी इसके अंदर क्या है वो बरती जाए। इसका क्या है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया प्रयास करता है। और इसी को ध्यान में रखते हुए ये जो क्रिटिकल प्रोसेस है, मैनर है, उसको क्या किया गया है, इजी करने का काम किया गया है। और इसको मैं बता देता हूँ कैसे कैसे आपका मैनर है राष्ट्रपति को चुनने का। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि एज फार एज प्रैक्टिसेबल, यानी जब जितना जब तक संभव हो, यानी हर संभव, अगर मैं हिंदी में कहूँ तो एज फार एज प्रैक्टिसेबल, यानी जितना क्या हो संभव हो, प्रैक्टिसेबल हो, जिसको उपयोग किया जा सके, है ना। ऐसे नहीं कि अंधाधुंध, है ना, मारे घोंटू फूटे आंख, वो वाला नहीं कि कुछ भी किया जा रहा है। जितना संभव हो सकता है उतना, as far as practicable there shall be uniformity in the scale of representation, representation of the different state at the election of the president. जितना संभव हो सकता है सभी राज्यों से, यानी कि यहाँ पे जो राष्ट्रपति का जो रिप्रेजेंटेशन है, है ना, सॉरी राष्ट्रपति का जो चुनाव है उसमें सभी राज्यों का क्या हो, रिप्रेजेंटेशन हो, उन सभी राज्यों का उसके अंदर प्रतिनिधित्व हो। तो एक ऐसा स्केल जो है, यानी उस स्केल को जिसमें यूनिफॉर्मिटी हो, एक रूपता हो, उसको क्या किया जाएगा, राष्ट्रपति के चुनाव में उसको इस्तेमाल किया जाएगा। गाइस ये लाइन आपको समझ में आई, एज फार एज पॉसिबल और प्रैक्टिसेबल राष्ट्रपति के चुनाव में एक यूनिफॉर्मिटी बरती जाएगी जिसमें सभी राज्यों का समान रूप से प्रतिनिधित्व हो, रिप्रेजेंटेशन हो। यानी कि राष्ट्रपति को चुनने में सभी राज्य इक्वली पार्टिसिपेट करें, इक्वली उसमें क्या करें, भागीदारी लें। ऐसा ना हो कि कोई भी राज्य या उस राज्य के समुदाय या उस राज्य के लोगों का उसमें रिप्रेजेंटेशन कम हो या उसमें उनका रिप्रेजेंटेशन ना हो। कल को वो ऐसा ना कह दें, वो ऐसा ना बताएं कि ये राष्ट्रपति हमारा नहीं है, यानी इस राष्ट्रपति को चुनने में हमारा कोई रोल नहीं रहा है, हमने इस राष्ट्रपति को नहीं चुना है, हम इसको अपना राष्ट्रपति नहीं मानते। तो इसलिए राष्ट्रपति के चुनाव में हर संभव ये कोशिश की जाएगी कि सभी राज्यों का समान रूप से रिप्रेजेंटेशन हो, प्रतिनिधित्व हो। ये पॉइंट क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं? जल्दी बताइए। अगर ये क्लियर है सारे बच्चों को तो जल्दी बताएं। Is it clear to all of you और नॉट?
सारे बच्चे आंसर करिए, अगर ये क्लियर है तो जल्दी बताइए। नाउ इसके बाद में, इसके बाद में हम आगे चलते हैं, यानी यूनिफॉर्मिटी बरत लिया, अब उसके बाद में हम आगे चलते हैं, अगर ये क्लियर है तो सारे बच्चों को। For the purpose of the securing such uniformity, अब आपको ऐसी यूनिफॉर्मिटी अगर सिक्योर करनी है, ऐसी यूनिफॉर्मिटी लेकर के आनी है among the state inter as as well parity. एक तो सभी राज्यों में क्या होनी चाहिए, समानता होनी चाहिए ऐसी यूनिफॉर्मिटी के लिए। तो वो जो समानता है, वो जो पैरिटी है, वो कैसे लेकर के आएंगे, between the state as whole and the union, यानी यूनियन के भी क्या हो, समानता हो उसमें, और स्टेटों की वो एक रूप से क्या हो, एक रूपता उसके अंदर होनी चाहिए। The number of vote which is elected member of parliament and the legislature assembly of each state entitled to cast election shall be determined in the following manner. तो यानी इसमें राज्य भी, उसमें यूनियन भी, और उसमें सभी लोग इक्वली पार्टिसिपेट कर पाएँ, उसमें यूनिफॉर्मिटी जो है, उसमें जो पैरिटी है वो इस तरीके से आएगी। और ये पैरिटी जो है वो कैसे आएगी, देखें जरा। सबसे पहला जो काम होगा, every elected member of legislative assembly of a state shall have a many vote as there are multiple of 1000 in the quotient obtained dividing the population of state by a total number of elected member of the assembly. पहली और इंपॉर्टेंट बात, जब हम बात करेंगे हमको क्या निकालना पड़ेगा, value of vote, value of vote. अब अगर स्टेट की वो, अगर हम एमएलए की वोट की वैल्यू निकालें गाइस, अगर एमएलए की वोट की वैल्यू निकालें तो कैसे निकालेंगे, देखो भाई थोड़ी जगह नहीं है यहाँ पे, मैं बता देता हूँ ऐसे। चलिए मैं आपको दूसरी जगह पे देखो, अगर आपको क्या करना है, एमएलए की वोट की वैल्यू निकालनी है, value of vote of MLA, और value of vote of MLA निकालेंगे तो आपको क्या करना है, जिस भी स्टेट की हम लोग बात करते हैं, है ना, टोटल एमएलए ऑफ स्टेट, अगर मान लेते हैं आप किसी भी स्टेट से हैं, जैसे सपोज that कि हम अगर मान लेते हैं इसकी बात कर लेते हैं, बट ये तो यूटी हो जाएगा दिल्ली, तो चलो पड़ोसी की बात कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं। तो अब उत्तर प्रदेश में जो एमएलए की संख्या है वो गाइस कितनी है, 403 है, ठीक है कि नहीं। अब जब 403 है तो ये तो क्या हो गया गाइस, यहाँ पे क्या है 403 जो है वो क्या हो गया, एमएलए हो गया। अब इसके अलावा इसकी जो आप लेकर के आएंगे that is क्या, देखो मैं वापस से कुछ गलती हो गई है, देखो Every elected member of legislative assembly of a state shall have a many vote as there are multiple of 1000 in quotient obtained by the dividing the population of a state by total number of the elected member of legislative assembly. मतलब कहने का ये है कि यहाँ पे क्या है, पहले तो पॉपुलेशन आ गई आपकी, ठीक है, यानी टोटल पॉपुलेशन हो गई, population of state, population of state, और पॉपुलेशन ऑफ स्टेट आप ले लो किसी भी स्टेट की, आप यूपी ले सकते हो। और यहाँ पे क्या करेंगे, total number of, total number of MLA और मल्टीप्लाई बाई वन बाई थाउजेंड। तो ये क्या हो जाएगी टोटल जो, सॉरी यहाँ पे क्या है, टोटल एमएलए ऑफ स्टेट की आ, बोल, आ, क्या कह सकते हैं हम इसको, ये value of vote of MLA of a state. तो एक राज्य के जो वोट की वैल्यू है एमएलए की वो निकल कर आ जाएगी। ये क्लियर हुआ आपको कि नहीं हुआ? अगर आपको किसी स्टेट के एमएलए के वोट की वैल्यू निकालनी है तो उस स्टेट की total population divided by total number of MLA multiply by one by thousand. ये क्लियर है आपको? जल्दी बताइए अगर क्लियर है तो आंसर करिए, अगर क्लियर है तो जल्दी बताइए। Is it clear guys? तो यहाँ पे तो क्या निकाल लेंगे आप, एमएलए के वोट की वैल्यू निकाल लेंगे। उसके बाद में दूसरे नंबर पे if after taking the said multiple of thousand the remainder is not less than 500, अगर उसका रिमाइंडर जो है, उसका जो शेष है, अगर वो 500 से नॉट लेस देन 500, 500 से कम नहीं है, then the vote of each member refer to sub clause, और वो कैसे जाएगी, shall be further increase by 1, यानी उसको एक से क्या कर दिया जाएगा, उसकी वोट को, वैल्यू को बढ़ा दिया जाएगा, राइट। इसके अलावा each elected member of either house of parliament shall have such member vote as may be obtained by dividing the total number of votes assigned to the member of legislative assembly of state by the total number of elected member of both houses of parliament, fraction exceeding one half which could be one of other fraction of the disregarded. देखो सिंपल में आप अगर आपको कहूँ, ये देखिए जैसे हमने, हमने वोट की वैल्यू जो निकाली गाइस, वो किसकी, हमने एमएलए के वोट की वैल्यू निकाल ली। अब हमको क्या करना है, एमपी के वोट की वैल्यू निकालनी है। तो क्या करेंगे आप, आप एमपी के वोट की वैल्यू के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टोटल value of MLA's vote. आपको एमएलए के वोट की टोटल वैल्यू निकालनी है, डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे आप, टोटल वैल्यू, या टोटल वैल्यू की भी ना करें तो आप क्या कर देंगे, टोटल एमपी, टोटल एमपी, और एमपी कौन से भाई, उसमें से माइनस कर देना जो नॉमिनेटेड हैं वो, नॉमिनेटेड वाले को क्या कर देना आप, माइनस कर देना। तो इससे क्या निकल करके आ जाएगी गाइस, इससे निकल करके आ जाएगी एमपी के वोट की वैल्यू। अब एमपी के वोट की वैल्यू अगर आप कहेंगे लोकसभा वो कम होगी, एमएलए के वोट की वैल्यू वो कम होगी, एमपी ऑफ राज्यसभा के वोट की वैल्यू ज़्यादा होगी, ऐसे क्रोनोलॉजी में पूछा जाता है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है, ये क्लियर एक एक बच्चे को हो जाना चाहिए। हम आगे चलते हैं। The election of the president shall be held in accordance with the system of proportional representation by means of single transferable vote and the voting such election shall be secret ballot. Very important बात यह है कि जो राष्ट्रपति का चुनाव होगा वो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के थ्रू होगा, यानी एकल मत संक्रमणीय प्रणाली के माध्यम से होगा। यानी जो वोट है वो कैसे होगी, एक एक कर करके जितने भी कैंडिडेट हैं उनमें क्या हो जाएगी, ट्रांसफर हो जाएगी, उन सभी को क्या है एक एक वोट मिलेगी। और ये वोट तब तक मिलेगी जब तक उसमें यूनिफॉर्मिटी ना आ जाए, जब तक उसमें एक रूपता ना आ जाए, राइट। यानी आप देखेंगे ऐसा नहीं होगा कि पता चले कि एमपी के वोट ज़्यादा मिले हैं और एमएलए के वोट कम मिले हैं तो एमपी के वोट देने से उसको जीता दिया जाए, नॉट लाइक दैट। यानी जब तक MP, MP of Lok Sabha, MP of Rajya Sabha and, uh, MLA उन सभी में यूनिफॉर्मिटी ना आ जाए तब तक क्या है गाइज, ये जो प्रोसेस है वो चलती रहेगी। मतलब मैं अगर आपसे कहूँ कि जैसे उत्तर प्रदेश रहेगा तो उत्तर प्रदेश में एक एमएलए की वोट की वैल्यू ज़्यादा होगी कंपैरिजन टू, अ, छत, अगर हम झारखंड की बात करें या फिर आप, अ, नॉर्थ ईस्ट के किसी स्टेट की बात कर लें, क्योंकि वहाँ पे जो रिप्रेजेंटेशन है जनसंख्या का वो कैसा है, यानी कि अगर उत्तर प्रदेश में अगर एक एमएलए 10 लाख लोगों को रिप्रेजेंट प्रोवाइड कर रहा है रिप्रेजेंटेशन, तो वहाँ पे नॉर्थ ईस्ट के स्टेटों में वो 5 लाख होगा, 4 लाख होगा, 6 लाख होगा, राइट। तो उसमें यूनिफॉर्मिटी नहीं है। Although they are MLA, MLA वो भी है और एमएलए ये भी है, लेकिन उनमें वोट का क्या है, अंतर है। तो इसी अंतर को ठीक करने के लिए उसमें क्या है, यूनिफॉर्मिटी और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का सिस्टम जो है उसको फॉलो करा गया है। अंडरस्टैंड नॉट? और इसके बाद में ये जो चुनाव होगा वो सीक्रेट बैलेट से होगा, गुप्त मतदान के माध्यम से होगा, राइट। और इसको कंडक्ट कराने का काम करेगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। तो गाइज ये था आज की डेट के लिए। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगर किसी बच्चे को क्लियर नहीं हुआ है वो comment करेगा, मुझे बताएगा, हम फिर से इसको रिपीट कर देंगे। बाकी शाम को मिलेंगे 7 बजे आर्ट और कल्चर की क्लास के साथ। अपना ध्यान रखें, खूब पढ़ाई करते रहें। धन्यवाद।